ओम नमः शिवाय। जुड़े धर्म से, जुड़े भगवान से और अपने मन की बहुत सारी भ्रांतियों को, मिथ्या आवरण को दूर कर ले। तो चलिए बढ़ते हैं भगवान भोलेनाथ शिव के रहस्य में विचित्र रूप वेशभूषा के बारे में। प्रथम एपिसोड, पहली कड़ी, जिसमें मैं आपको बतलाऊंगा भगवान शिव के साथ बाघम्बर की एक रोचक घटना के बारे में। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी इस प्रस्तुति की तरफ बिना देर किए हुए। भगवान शिव भोलेनाथ हैं, वह छल कपट से एकदम दूर सृष्टि के सृजन करता है। भगवान शिव बहुत ही रहस्यमयी हैं, वैसे ही शिव की वेशभूषा भी रहस्यमयी है। शिव ने गले में नाग मुंडमालाएं धारण की हुई हैं, उनके शीर्ष पर चंद्रमा और केशों में गंगा है। इन सभी के पीछे कुछ न कुछ रहस्य है। इसी तरह शिव वैसे तो शरीर पर भस्म धारण करते हैं, लेकिन शिव बाघ की खाल भी धारण किए हुए हैं, यहाँ तक कि उसके आसन पर भी विराजमान रहते हैं। तो चलिए आज हम आपको शिव के वस्त्र की इस अद्भुत घटना रहस्य के पीछे ले चलते हैं और बतलाते हैं कि ये रहस्य है क्या। तो चलिए ऐसे ही एक कथा जो मुझको प्राप्त हुई है वो मैं आपसे साझा करता हूँ। हिरण्यकश्यप को मिले वरदान के चलते स्वयं विष्णु भगवान ने उसके संहार के लिए नरसिंह अवतार धारण किया था। ये तो आप सभी जानते हैं। हिरण्यकश्यप का वध तो हो गया, लेकिन नारायण भगवान विष्णु का क्रोध इतना प्रचंड था कि उनके क्रोध से समस्त जगत भयभीत हो गया, भयाक्रांत हो गया और सभी देवी देवतागण त्राहिमाम करने लगे। तब समस्त देवगण शिव की शरण में पहुंचे और नरसिंह भगवान को शांत करने का आग्रह किया। तब नरसिंह भगवान का गुस्सा शांत करने के लिए शिव ने शालभ अवतार धारण किया। दोस्तों, यहाँ इस बात का भी मैं जिक्र करना चाहूंगा कि बहुत सी जगह पर इस शालभ अवतार को सारभ या सरभ अवतार भी बताया गया है और उस भयंकर प्रलयंकारी युद्ध का भी वर्णन किया गया है, जो कहते हैं कि करीब 18 दिन तक चला था। और उसमें सबसे पहले भगवान शिव ने अपने वीरभद्र अवतार को नरसिंह के पास भेजा था, लेकिन उससे भी क्रोध शांत नहीं हुआ था नरसिंह भगवान का। तब भगवान शिव को अपना सारभ या सालभ अवतार धारण करना पड़ा था। अत्यंत परम शक्तिशाली अवतार था वह, निश्चित ही रूप से। जी हाँ दोस्तों, शिव ने सालभ अवतार यानी भगवान शंकर का छठा अवतार है सालभ अवतार। लिंग पुराण में भी शिव के सालभ अवतार की कथा है। सालभ अवतार के बारे में मान्यता है कि यह एक ऐसा प्राणी था जो सिंह से भी बलशाली था, बलवान था, वह जिसके 8 पैर होते थे। शिव इस अवतार में गरुड़, सिंह और मनुष्य का मिश्रित रूप धारण करके प्रकट हुए और सालभ कहलाए। दोस्तों, शिव भगवान इसी रूप में भगवान नरसिंह के पास पहुंचे तथा उनसे आग्रह किया, लेकिन नरसिंह भगवान की क्रोधाग्नि शांत नहीं हुई। यह देखकर सालभ रूपी भगवान शिव अपनी पूंछ में नरसिंह को लपेटकर ले उड़े। सालभ नरसिंह भगवान पर चोंच से वार करने लगा। सालभ के वार से आहत होकर नरसिंह ने अपना शरीर त्यागने का निर्णय लिया। तब कहीं जाकर भगवान नरसिंह की क्रोधाग्नि शांत हुई। नरसिंह भगवान ने शिव के सालभ अवतार से क्षमा याचना कर अति विनम्र भाव से उनकी स्तुति की और शिव से निवेदन किया कि उनके चर्म को, यानी कि नरसिंह बने हुए भगवान विष्णु के बाघम्बर को, चर्म को शिव अपने आसन के रूप में स्वीकार करें। इसके बाद नरसिंह भगवान विष्णु के तेज में मिल गए, समाहित हो गए और शिव ने इनके चर्म को अपना आसन बना लिया। इसलिए ही शिव अपने शरीर पर इसी खाल को धारण किए हुए हैं। इस प्रकार भगवान शिव ने सालभ अवतार धारण कर भगवान नरसिंह की क्रोधाग्नि से सृष्टि की रक्षा की। तो दोस्तों, ऐसी कथा कहानियां आपको मैं प्रस्तुत करता रहूंगा और आप मुझसे सदा ही जुड़े रहें और ऐसी आश्चर्यजनक तथ्यों, रोचक प्रसंगों को आप आनंदित अनुभव करते रहें।
सालभ अवतार रचाया, भोले ने अद्भुत स्वांग बनाया। सालभ अवतार रचाया, भोले ने अद्भुत स्वांग बनाया।
ये गाना या कविता मैं फिर कभी किसी और अंक में प्रस्तुत करूंगा। तब तक के लिए जय भोलेनाथ, जय शिव शंकर भोलेनाथ। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। दोस्तों, प्रस्तुति को लाइक करिएगा, ऐसी ही अच्छी जानकारी पाने के लिए आगे भी बढ़ाइएगा, इसको शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा अगर आप नए हैं, और नोटिफिकेशंस को भी बेल आइकन को प्रेस करते हुए ऑन कर लीजिएगा, जिससे कि आपको सबसे पहले ये जानकारी मिले जब भी मैं वीडियो नया डालूं। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि आपको यह रोचक प्रसंग पसंद आया होगा और ईश्वर से जुड़ने में आपको मददगार होगा, धर्म से जुड़ने में आपकी आस्था को और समृद्ध करेगा। तो चलिए, धन्यवाद मित्रों, शुक्रिया आप सभी का। Thank you very much. ओम नमः शिवाय। मिलते हैं अपनी अगली प्रस्तुति में।